हेलो दोस्तों, Extra grades में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे भिक्षुक पर, जिसे लिखा है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी ने। इस कविता, ये कविता महाकवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी के द्वारा लिखी गई है। इस कविता में कवि एक भिक्षुक का अत्यंत मार्मिक चित्रण किया है। कवि जब उस भिक्षुक को देखते हैं तो उसकी दयनीय दशा को देखकर उनका हृदय द्रवित हो, हो उठता है। भिक्षुक इतना कमज़ोर है कि उसका पेट और पीठ मिलकर एक हो गया है। लाठी के सहारे वो चलता है। मुट्ठी भर दानों को पाने के लिए वो फटी पुरानी झोली फैलाता है। उसके साथ बच्चे दो साथ दो बच्चे भी हैं जो एक हाथ से भूख से पेट को मल रहे हैं और दूसरे हाथ से भीख मांग रहे हैं। उनके होठ भी भूख से सूख गए हैं। सड़क पर पड़ी झूठी पतलों से वो वे भूख मिटाने का प्रयास करते हैं, पर वहाँ भी उनका दुर्भाग्य उनका साथ नहीं छोड़ता। वे पतलों पर कुत्ते झपट पड़ते हैं। यहाँ पर कवि ने भिक्षुक को अभिमन्यु की तरह संघर्ष करने का प्रेरणा दी है। चलिए दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर किए करें, लाइक बटन दबाएं और मेरे लेटेस्ट वीडियो को के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। प्रस्तुत है कविता भिक्षुक, जिसे लिखा है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी ने। आइए सबसे पहले कवि का परिचय देखते हैं। महाकवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जन्म 1897 ईस्वी में बंगाल के मेदिनीपुर जिले में हुआ था। बचपन में ही इनके माता पिता का देहांत हो गया था। इन्होंने हाई स्कूल की कक्षा तक आते आते बंगला, अंग्रेजी, संस्कृत और हिंदी सीख ली थी। इनका पारिवारिक जीवन कष्टमय रहा। एक पुत्र और पुत्री का जन्म को जन्म देकर इनकी पत्नी का भी स्वर्ग सिधार गई। इन्होंने अपनी पुत्र पुत्री सरोज का विवाह किया, पर थोड़े ही दिन बाद उसकी भी मृत्यु हो गई। निराला जी बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे।
ये स्वभाव से बड़े निर्भीक तथा विद्रोही थे। इन्होंने रामकृष्ण मिशन के पत्र समन्वय मतवाला तथा गंगा पुस्तक माला का संपादन किया। परिमल, गीतिका, अनामिका, अपरा, तुलसीदास, राम की शक्ति पूजा आदि इनकी प्रसिद्ध रचनाएँ हैं। निराला जी ने ही मुक्त छंद की शुरुआत की। इनकी भाषा संस्कृत निष्ठ खड़ी बोली है। सन 1961 में इनका निधन हो गया। तो शुरू करते हैं कविता भिक्षुक। इस कविता में व्याख्या, भावार्थ, शब्दार्थ, उसमें आए हुए मुहावरों का अर्थ आपको इस वीडियो में मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं कविता भिक्षुक। वह आता दो टुक कलेजे के, करता पछताता पथ पर आता। पेट पीठ दोनों मिलकर हैं एक, चल रहा लकुटिया टेक। लकुटिया मीन्स, लकुटिया का मतलब है लाठी। मुट्ठी भर दाने को भूख मिटाने को, मुंह फटी पुरानी झोली को फैलाता, दो टुक कलेजे के करता पछताता पथ पर आता। इन पंक्ति में कवि कवि कहते हैं, हिंदी के निराले कवि सूर्यकांत त्रिपाठी जी निराला द्वारा रचित भिक्षुक शीर्षक कविता से ली गई है। इन पंक्तियों में कवि एक भिक्षुक की दयनीय दशा का चित्रण करते हैं। निराला जी कहते हैं कि एक भिक्षुक हृदय से दुखी होता है, होता हुआ पछताता कर पश पश्चाताप करता हुआ सड़क पर आ रहा है। लगता है उसे कई दिनों से खाने को कुछ नहीं मिला है, इसीलिए खाली पेट पीठ से लगा हुआ लगा हुआ सा लगता है। भूख, चिंता एवं दुख के कारण वो इतना कमज़ोर हो गया है कि लाठी के सहारे के बिना चलने में भी असमर्थ है, इसीलिए वह लाठी के सहारे चल रहा है। वह मुट्ठी भर दाना दाने पाने के लिए तथा उनसे अपनी भूख मिटाने के लिए अपनी फटी पुरानी झोली को फैला रहा था, अर्थात अपनी फटी फटी पुरानी झोली को फैलाकर लोगों से मुट्ठी भर दाने देने के लिए गुहार कर रहा था। कवि कहते हैं कि जब एक भिखारी को जब वे भीख मांगते देखते हैं तो उनकी दीनहीन दशा को देखकर उनके कलेजे के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं। वह अपने दीनहीन अवस्था को देखकर पश्चाताप करते हैं और कहते हैं, वह लाठी के सहारे धीरे धीरे चलता है, उसकी पीठ और पेट एक हो गए हैं, यानी कि वह कई दिनों से भूखा है। थोड़े से भोजन के लिए उसे दर दर की ठोकरें खानी पड़ रही है। उसके हाथ में एक फटी पुरानी झोली है, जिसे वो सबके सामने फैलाता हुआ भीख मांग रहा है ताकि वह अपना पेट भर सके। यह देखकर कवि का हृदय चीर चीर हो जाता है। यह दरिद्रता को देखकर वो पछताता रहता है। अब आते हैं दूसरी स्टैंजा की ओर और शब्द है, साथ दो बच्चे भी हैं सदा हाथ फैलाए, बाएँ में से वे मिलते मलते हुए पेट को चलते और दाहिने दया दृष्टि पाने की ओर बढ़ाए। भूख से भूख होठ जब आते, दाता भाग्य विधाता से क्या पाते, घूंट आंसुओं से पीकर रह जाते। इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि भिक्षुक के साथ उसके दो बच्चे भी हैं। वे भी अपना हाथ फैलाकर लोगों से भिक्षा मांग रहे हैं। बच्चे अपनी बाहें हाथ में हाथ से अपना पेट मल रहे हैं और दाहिने हाथ से लोगों से कुछ सहायता करने की प्रार्थना कर रहे हैं। अर्थात वे अपनी भूख को प्रदर्शित करके लोगों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित कर रहे हैं। भूखे रहने के कारण उनके होठ सूख जाते हैं तो तो भी अपने भाग्य विधाता से वे भूख, अपमान, अपेक्षा, उपेक्षा आदि के अतिरिक्त और क्या पाते हैं। अपमान और दुख के कारण वे आंसुओं को का घूंट पी कर रह जाते हैं, अर्थात वे अपना मन महसूस कर रह जाते हैं। सड़क पर चलते भिखारी के साथ उसके दो बच्चे भी हैं। वे अपने बाएँ हाथ से अपने पेट को मलते चल रहे थे और दाहिने हाथ से आते जाते लोगों से कुछ पाने के लिए हाथ फैलाए मांग रहे हैं। भूख के होठ सूख गए थे गए हैं तो वे अपने आंसुओं को पी कर रह जाते। ऐसा लगता है मानो उन बच्चों की दशा को देखकर किसी को दया नहीं आती है और किसी ने उनको खाने के लिए भी कुछ भी नहीं मिलता है। अतः कवि उनकी दशा को देखकर द्रवित हो जाते हैं। चाट रहे जूठी पत्थर वे भी सड़क पर खड़े हुए और झपट लेने को लेने को उनसे कुत्ते भी हैं अड़े हुए। ठहरो, अहो मेरे हृदय में है अमृत, मैं सींच दूँगा अभिमन्यु जैसे जैसे सो सकोगे तुम, तुम्हारे दुख में अपने हृदय में खींच दूँगा।
इन पंक्तियों में महाकवि निराले जी, निराला जी एक भिक्षुक तथा उसके दो बच्चों की दैन्य दयनीय दशा का वर्णन करते हुए कहते हैं कि भूख को सहन न कर पाने की स्थिति में भिक्षुक और उसके बच्चे जब किसी अन्य से भी कुछ भी प्राप्त नहीं कर पाते तो सड़क पर पड़ी जूठी पतलों को ही चाटने का पर, पर विवश है। भाव यह है कि सड़क पर जूठी पतलों पर बचा खुचा थोड़ा सा भोजन चाट चाट कर वे अपनी भूख मिटाने का प्रयत्न कर रहे हैं। उस भिक्षुक का दुर्भाग्य देखिए कि उन जूठी पतलों को भी कुत्ते उनसे झपट कर ले जा, ले जाना चाहते हैं, अर्थात कुत्ते भी झूठी पतले चाट रहे हैं। जब भिक्षुक उन जूठी पतलों को चाटने का यत्न करता है तो कुत्ते उनसे उस पतलों को छीनने का प्रयास करते हैं तथा उस पर झपट पड़ते हैं। कवि स्पष्ट करना चाहते हैं कि भिक्षुक की दशा पशुओं से भी हीन है। कवि भिक्षुक के प्रति सांत्वना प्रकट करते हुए कहता है कि मेरे हृदय में भिक्षुक के लिए प्रेम का भाव है। इस प्रेम के बल पर वे उसे अमृत्व प्रदान करना चाहते हैं। कवि भिक्षुक को अभिमन्यु के समान अपने अधिकारों से लड़ने की प्रेरणा दे रहा है। भाव यह है कि कवि भिक्षुक की दीनहीन दशा दशा को जन जन तक पहुँचाने का प्रयास करेंगे तथा लोगों के मन में उसके प्रति सहानुभूति एवं करुणा के भाव जगाएँगे। भूख से व्याकुल भिखारी और उसके दोनों बच्चे जब मार्ग से गुजरते हैं तो सड़क से किनारे झूठी पतलों को देखकर उनसे रहा नहीं जाता और वे अपनी भूख को मिटाने के लिए वे सड़क पर पड़े हुए उन्हीं झूठी पतलों को चाटते हैं। वे भी गली के कुत्ते के को साथ झूठी पतलों को चाटने के लिए लड़ने लगते हैं। कवि यह देखकर देखकर द्रवित हो जाता है। कवि का हृदय इस बात के लिए सच चिंतन हो जाता है कि वो उनके दुख दर्द को बांटेगा और और इनका दर्द दूर करेगा। कवि ने इन पंक्तियों में अभिमन्यु शब्द का प्रयोग किया है, जिसका आशय यह है कि भिक्षुक को अभिमन्यु के समान संघर्ष करने की को प्रेरित कर रहा है तथा अपनी कविता के माध्यम से जन जन तक का ध्यान भिक्षुक की मार्मिक व्यथा, पीड़ा एवं दुख की ओर आकर्षित करने का संकल्प लेता है।
अभिमन्यु अर्जुन का पुत्र था, जो अर्जुन के अनुपस्थिति में महाभारत के युद्ध में चक्रव्यूह को भेदने लगा गया था। चक्रव्यूह को भेदते हुए वह सातवें द्वार तक पहुंच गया था, परंतु लौटते समय सात महारथी द्वारा एक साथ प्रहार किए जाने के कारण उसका प्राणांत हो गया था। यद्यपि अभिमन्यु इस युद्ध में हार गया था, तथापि अपनी वीरता के कारण वह हार कर भी अमर हो गया था। सभी के द्वारा उसे प्रशंसा एवं सहानुभूति प्राप्त हुई। कवि को भी इच्छा है कि भिक्षुक की दीनहीन दशा को पर उसे समाज द्वारा सहानुभूति प्राप्त होगी। इस कवि कविता में हम हमने क्या क्या देखा। भिक्षुक अपने आप को दुख पहुंचाता पछताता हुआ आ रहा है। भूख के कारण उसका पेट और पीठ मिलकर एक हो गए हैं। वह लाठी के सहारे चल रहा है और अपनी फटी पुरानी झोली को फैलाकर लोगों से भीख मांग रहा है। उसके साथ उसके दो बच्चे भी हैं। बच्चे अपनी बाएं हाथ बाएं हाथ से अपने पेट को मल रहे थे और दाहिने हाथ का प्रयोग लोगों से कुछ मांगने के लिए कर रहे हैं। जब इन्हें कुछ भी मिलता तो वे अपम तो वे अपमान और दुख के आंसुओं को घूट कर पी कर रह जाते थे। जब इन्हें कुछ नहीं मिलता तो वे अपमान और दुख के आंसू को घूट कर पी कर रह जाते थे। दुख की असहनीय स्थिति में वे सड़क पर झूठी पतलों को चाट कर अपनी भूख मिटाने का प्रयास कर रहे हैं। इन्हीं झूठी पतलों को पर कुत्ते भी झपट रहे हैं। कवि अपनी कविता के माध्यम से भिक्षुक को दीनहीन दशा जन जन तक पहुंचाना चाहता है। कवि भिक्षुक को अभिमन्यु के समान संघर्ष करने को प्रेरित करता है। भिक्षुक कविता महाप्राण निराली जी द्वारा लिखी गई है। प्रस्तुत कविता में कवि एक भिखारी और उसके दो बच्चों की दयनीय अवस्था का वर्णन किया है। भिखारी के पेट और पीठ भुखमरी के कारण एक हो गए हैं। वे अपनी भूख मिटाने के लिए भीख मांगते रहते हैं। सड़क पर चलते हुए झूठी पतलों को चाट रहे हैं, जिसके लिए उन्हें कुत्तों से भी छीनना झपटी करना पड़ रहा है। भिक्षुक की दीनता को देखकर कवि उसके प्रति अपनी सहानुभूति प्रकट करता है।
इस कविता में। तो तो ये कविता यहीं पर हम समाप्त करते हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो वी तो लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी दबाएँ ताकि आने वाली हर एक वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और वीडियो को अंत तक देखने के लिए भी धन्यवाद।